स्टीव के बारे में कई अलग-अलग कहानिया बताई जाती है कुछ लोग स्टीव को एक जीनियस और विजनरी लीडर के रूप में देखते हैं जबकि अन्य लोगों के अनुसार वे एक घमंडी और सिंगल माइंड़ परफेक्शनिस्ट थे ये कहानी बताती है कि स्टीव आज के मशूर स्टीव जॉब कैसे बने स्टीव की कंपनी को आपल का नाम कैसे मिला कैसे पिक्सर ने जॉब्स की आपल में वापिस आने में भूमे कने भाई तथा मौत से लड़ने के दौरान जॉब्स ने अपने अंतिम महान प्रोडिक्स कैसे बनाएं। स्टीव जॉब्स में टिकनोलोजी के लिए शुरुआत से हुनर था। स्टीव जॉब्स का जनम 24 फरवरी 1955 को सेंस फ्रैंसिसकों में हुआ था। और उसके कुछ समय बाद ही उन्हें उनकी बायलोजीकल मदर चुआना स्किबल ने किसी को गोद देने का एलान कर दिया था। परिवार के गराज में एक वर्क बेंच थी जहां जॉब्स के पिता उन्हें चीजें बनाना, उन्हें अलग-अलग करना और उन्हें फिर से एक साथ जोनना सिखाते थे। इस सिक्षा ने स्टीव को फ्यूचर के लिए एक अच्छी तरह से तयार किया। जॉब्स स्मार्ट थे, उन्होंने चटी कक्षा की पढ़ाई पूरी नहीं की थी। उनका इंट्रेस्ट नाचरली मैट्स और साइन्स की तरफ था। जॉब्स के मातपिता के गिराज में अपने पहले मॉडल आपल वन पर काम करना शुरू कर दिया। उन्होंने नई कंपनी को नाम दिया आपल। दूसरे कंप्यूटर का निर्मान और आपल हिस्ट्री की सबसे तीजी से भढ़ने वाली स्टार्ट अप बन गई। अपनी कंपनी को एक्स्टाबलिश और आपल वन को डिजाइन करते समय जॉब्स को अपने जीवन का परपस मिल गया। उन्होंने और वाजनियाक ने अपनी मशीनों को डिस्ट्रिब्यूट करने के लिए एक लोकल स्मॉल बिजनस ओनर को कन्वेंस किया। जल्द ही वे हर हफ़ते एक डेजन कंप्यूटर बेच रहे थे। यह मॉडल दोसों से भी कम बिके लेकिन यह सक्सेस फिर भी एनरजी जगाने वाली थी। अपने पहरे प्रियास और वोजने के एक बहतरीन मशीन बनाने के अशौरंस के साथ वे लोग अपने दूसरे कंप्यूटर आपल टू पर काम करने में जुट गए। वोजने के प्लान को पूरी तरे से समझने के लिए उन्हें कुछ फॉन्स की जरूरत थी। इस प्रॉबलम को उन्होंने जल्द ही सॉल्व कर लिया। 1977 में उनकी कड़ी महनत रंग लाई और आपल टू जारी हुआ। बहुत जल्द आपल इतिहास में फास्टस ग्रोइंग स्टार्ट अप्स में से एक था। वास्तम में आपल टू के रिलीज होने के तुरंत बाद एप्रिल 1977 में कंपनी हर महीने 500 कंप्यूटर बेच रही थी। वहां से 1978 में उनकी सेल्स 7.8 मिलियन डॉलर से भढ़कर 1979 में इंक्रेडिबल रूप से 48 मिलियन डॉलर हो गई। प्रोड़क्ट की एक सीरिल फेलियर के परिणाम स्वरूप जॉब्स को जबरन कंपनी से निकाल दिया गया। हाँ दोस्तों, 1970 के दशक के अंत में जॉब्स का जीवन एक रोलर कोस्टर रहा। वे अपने शुरुवाती 20's में थे और उन्हाने खुद को अपने करियर में पूरे रूप से डेडिकेट कर दिया था। शोशल लाइफ को लगबग खतम कर दिया था और यहां तक की कई दिन बिना सोई काम कर रहे थे। कई माइनों में इसका फायदा हुआ और जब 1980 में आपल कंपनी पब्लिक हुई जॉब के शेरों का मूले 256 मिलियन डॉलर्स था। 1980 में आपल 3 रिलीज हुआ जो पॉपुलर आपल 2 का सक्सेसर मॉडल था। 1984 में कंपनी ने Macintosh रिलीज किया। हलंकि शुरू में मीडिया ने इसके खुबसूरत ग्राफिक्स के लिए तारीफ की। लेकिन यह क्लियरली यूजलिस मॉडल था और इसकी सेल्स एक बड़ी फेलियर रही। इन लगातार फेलियर्स का मतलब जॉप्स के लिए सीरिस टबल थी। वास्तम में स्तिती इतनी टफ थी कि 1985 में उन्हें अपनी कंपनी से रिजाइन करने के लिए मजबूर किया। उस समय के CEO जॉन स्कूली ने जॉप्स को Mac Product Division के हेड की पोजीशन से हटने के लिए मजबूर किया। और इसके बदले जॉप्स ने स्कूली को कंपनी से निकालने की कोशिश करी। अंत में जॉप्स कंपनी के बोर्ट से जरूरी समर्थन प्राप्त नहीं कर सके और मजबूरन उन्हें आपल से खुद को अलग करना पड़ा। जॉप्स अब अगली बड़ी चीज बनाने के लिए पहले से जादा फोकस्ड हो गए। अपल छोडने के बाद जॉप्स ने टेक्नॉलिजी में क्रांतिकारी बदलाव की कोशिश की लेकिन थोड़ी सफलता ही हात लगी। हलंकि जॉप्स अपल से जबरदस्ती बाहर निकाले गए थे पर वो हार नहीं मानना चाते थे। तो दोस्तों 1985 में उन्होंने कंप्यूटर कंपनी नेक्स्ट एक्स्ट एक्स्टाबलिश करी। जब नेक्स्ट ने 1988 में अपना पहला कंप्यूटर रिलीस किया तो उसकी कुल लागत 6500 डॉलर थी और ये पूरी तरह से काम करने वाले नेक्स्ट सिस्टम की कुल लागत भी नहीं थी। पूरे कार्यों के लिए यूजर्स को 10,000 डॉलर के करीब खर्च करने थे। नाचरली इस कीमत पर प्रॉडेट के लिए कोई चांस ही नहीं था कि वो खरीदा जाए और उसको स्विफ्टली एक लार्ज नंबर पर बेचा जाए। तो वो ही हुआ जो होना था इस प्रॉडेट का फेलियर। तब जॉब्स को यह नहीं पता था कि पिकसार में उनका अनुभव ही उन्हें आपल में वापिस लेके आएगा। और इसके संकट से बाहर निकलने का रास्ता दूसरी सॉफ्ट्वेयर कमपनियों को खरीदना था। जॉब्स ने मदद के लिए अपना हाथ आगे भढ़ाया और 1996 के अंत में आपल ने नेक्स्ट को खरीद लिया। इस तरहे जॉब्स आपल में वापिस आ गए। बाद में वर्षों में उन्होंने आपल को टेक इंडस्ट्री के प्रॉफिटिबल लीडर के रूप में री एक्स्टैबलिश करने की कड़ी महनत की। और 2000 तक आपल ने आइमाक और फार माक जैसे कई ग्राउंड ब्रेकिंग प्रॉडिक्स लॉंच करे। कंपनी वापिस टॉप पर जा रही थी। 2003 में स्टीव जॉब्स ने कैंसर से मुखाबला किया। पर दोस्तो इसी समय 2003 और 2004 में आपल की ग्रोथ जारी रही। iTunes और iPods की सेल में भड़ोतरी होती रही। iPhone की release ने market को बदल दिया। तो यह clear रूप से कुछ अलग था। कई standards में यह दुनिया का पहला सही smartphone था। Full-size touchscreen ने iPhone को वास्तव में एक अलग category में खड़ा कर दिया था। एक और sense में iPhone iPod से एक natural progress था। यह एक phone, एक iPod और एक computer का combined और beautifully designed product था। तो Apple पहले से बहतर कर रहा था। लेकिन यही jobs के बारे में नहीं कहा जा सकता है। उनका cancer कभी नहीं गया और उनका स्वास्त कम होता चला गया। लेकिन इस fact के बावजूद उनकी बिमारी ने कभी भी Apple के daily businesses को जादा प्रभावित नहीं किया। और मौत की संभावना को भी नकारा नहीं जा सकता था। 2009 की शुरुआत में उनका liver transplant हुआ था। लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। और मंगलवार 5 October 2011 को Steve Jobs का निधन हो गया। Jobs के जाने के बाद उनके लंबे समय से संयोगी और मित्र Tim Cook ने Apple के CEO के रूप में टुक ओवर किया। और उन्होंने Jobs की विरासत को आगे बढ़ाया। विकास, सफलता, Creativity और Innovation की विरासत को। लाइक है। झाल